You're listening to 90.8 Hills FM Radio.
This is 90.8 Hills FM radio station, using our voice to rate your choice. Stay tuned.
Hello नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सुन रहे हैं 90.8 HillsFM और मैं आपका प्यारा दोस्त और होस्ट RJ Raddz लेके आया हूँ आपके लिए और एक बेहतरीन शो। वैसे आज हम मना रहे हैं वर्ल्ड बॉलीवुड डे और इस दिन हमारे साथ जुड़ चुके हैं एक बहुत ख़ास आदमी। वो खुद एक एक्टर हैं, वो खुद एक dancer है, एक एंटरटेनर है। सिर्फ यही नहीं, वो मैपल ट्री स्कूल में IT department के एचओडी हैं। उन्होंने DD national serial Major Kotsuo में एज ए cameo काम किया है। उन्होंने बॉलीवुड प्रोजेक्ट मैकेनिक दादा के एक साथ थे और वो as a local Hindi movies के लीड कैरेक्टर में भी थे Gupt. और उनकी एक नई मूवी भी आ रही है जिसका नाम है Mission Charlie और उनके उसके बारे में हम ज़रूर बात करेंगे। बट फ़िलहाल आप लोगों को लग रहा होगा ये एक ही आदमी है या तीन चार आदमी, बट हाँ ये एक ही आदमी है। ये सारी खूबी एक ही आदमी के अंदर है, वो है हमारे प्यारे सर Sudipta Chakraborty. सर, पहले तो हमारे शो पे आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद HillsFM को कि मुझे इस लायक समझा कि मैं आपके शो पे आ सकूं, और बहुत बहुत धन्यवाद लिसनर्स का कि आप लोग अपना वक्त निकाल के मुझे सुनने यहाँ पे आए हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद HillsFM एंड बहुत शुभकामनाएं आपको इतनी अच्छी से एफएम शुरू करने के लिए इस जगह पे। बहुत बहुत धन्यवाद एक बार।
Thank you sir. Sir, आ, मेरा आपसे पहला सवाल रहेगा कि ऐसे हम लोग टीचर और एक्टर या टीचर और dancer, टीचर और एंटरटेनर, ये थोड़ा मिसमैच होता है, हर किसी में हम नहीं देखते। तो ये टीचर ये इस फील्ड में कब आ गया?
वैसे तो मैं टीचिंग के फील्ड में भी नहीं आना आना चाहता था, लेकिन जाना चाहता था तो आर्मी के फील्ड पे, लेकिन क्या कहे जब किस्मत किसी और तरफ ले जाए तो हम भी रोक नहीं पाते, तो बन गया टीचर। लेकिन हमें बचपन से एक शौक़ था एंटरटेनमेंट, और मेरे फैमिली में जितने भी मेरे पापा अंकल लोग हैं वो लोग मूवीज़ के बहुत बड़े दीवाने थे, मूवीज़ बोलो बॉलीवुड मूवीज़ के। तो मैं भी, मुझमें भी वो अंदर में आ गया। और हम लोग ऐसे फैमिली में थे कि जहाँ पे अगर 365 डेज़ एक साल का हम लोग 365 डेज़ मूवी देखेंगे ही देखेंगे। उस टाइम वीसीपी होता था, वीसीआर होता था, तो हर दिन घर पे एक फिल्म ज़रूर आता था। तो वो उस वक्त से ऐसा हो गया कि किसी भी एक्टर को देख के उसकी मिमिक्री करना या उसका एक्टिंग करना वो अंदर ही घुस गया।
फिर टीचर बन गया, लेकिन बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ उन सारे स्कूल्स का जहाँ पे मैंने काम किया। वहाँ के जितने भी प्रिंसिपल्स थे, एडमिनिस्ट्रेटर्स थे, डायरेक्टर्स हैं या फिर अभी भी जो हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा इनकरेजिंग करते हैं कि चलो Sudipta तुम करो ये डांस, तुम ये प्रोग्राम करो, तुम वो करो। सो, लोगों का सपोर्ट वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। और जितने मेरे दोस्त हैं वो लोगों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, हमेशा पुश किया कि तू कर सकता है या फिर तू ही करेगा। सो, उस तरह से चलता गया और बनता गया एक के बाद एक चीज़। सो, इसीलिए आज मैं यहाँ पे हूँ। और टीचिंग ऑफ कोर्स अभी मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है टीचिंग में, क्योंकि बच्चों को पढ़ाने के लिए जो एक्टिंग चाहिए, मुझे नहीं लगता कि वो एक्टिंग कहीं भी कोई भी फिल्म में हम कर सकते हैं। उनको हंसाना भी है, उनको स्ट्रिक्टली समझाना भी है, ये भी करना, क्योंकि उनको लाइफ को बनाना एक टीचर का काम होता है और उसके बनाने के लिए जो एक्टिंग चाहिए, जो परफॉर्मेंस चाहिए, वो शायद किसी भी एक्टर्स में इतनी आसानी से नहीं होता है।
तो हम ये कह सकते हैं कि आपकी जो बचपन में जो आप मूवी देखते थे और फैमिली में जो आप लोगों का मूवी चलता था, उससे आपका ये बॉलीवुड क्रेज़ या फिर कहें कि एक्टिंग का क्रेज़ ये सब आया है।
जी जी, हमेशा, क्योंकि बचपन में मैं जब बैठ के देखता था पापा अंकल के साथ या पापा के साथ, तो उस दौर के फिल्म से लेके इस दौर के फिल्म तक हर एक जॉनर के फिल्म को मैंने देखा है, मैंने समझा है, उनके एक्टिंग को मैंने देखा है। ऑफ कोर्स यहाँ पे कोई एक्टिंग स्कूल में तो मैंने नहीं लिया, हाँ, लेकिन वर्कशॉप्स वगैरह में मैंने पार्ट लिया है, एक्टिंग कैसे करते हैं, डायरेक्शन कैसे करते हैं।
ठीक है, जब आप फिर इस फील्ड में आए, आपको आना था, आपको एक्टिंग करना था, तो ये जर्नी कैसा था? ये आसान था, मुश्किल था?
आसान तो कोई जर्नी होता ही नहीं, क्योंकि सबसे पहली बात यहाँ पे अपॉर्चुनिटी की कमी है, बहुत ज़्यादा कमी है। तो यहाँ पे एक, हाँ, छोटे मोटे स्टेजेस में मैं परफॉर्म करता था या फिर स्टेज शो वगैरह होस्टिंग करता था। तो मान के चलिए ऐसा हो गया कि अचानक से कहीं से मुझे बोला गया कि आप एक ऑडिशन का ये एक पोर्टफोलियो जैसा भेजो एक वीडियो, तो मैंने भेजा। तो वहाँ से मुझे एक ऑफ़र आया कि आप Major Kotsuo जो नागालैंड के फर्स्ट आर्मी ऑफिसर हैं, उनके ऊपर एक सीरीज़ बनाया गया। तो ऑनेस्टली जब मैंने स्टार्ट किया तो मुझे पता नहीं था कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट है और ये DD national के लिए जाने वाला है। तो मैं गया यहाँ से कोहिमा गया, वहाँ पे जाके शूट दिया। सो आफ्टरवर्ड्स जब मैंने देखा कि ये तो DD national का है, सो एक अलग सा फील हुआ कि तो तब जाके देखा कि वहाँ पे काम कैसा होता है। उसके बाद मैकेनिक दादा जो एक अपकमिंग प्रोजेक्ट है वो ऑलरेडी हो चुका है, तो पोस्ट प्रोडक्शन में है। उसकी प्रोडक्शन भी हमारे यहाँ के जो मान जानी मानी प्रोड्यूसर है रेबेका चंकीजा जी, उन्होंने प्रोड्यूस किया, डायरेक्टर डायरेक्टर एडिटर सब बाहर के हैं बॉलीवुड से। तो उनके साथ काम करके और ज़्यादा सीखा। और ऑफ कोर्स जैसे कि मैंने कहा यहाँ पे सीखने का तो ज़रिया इतना नहीं है, टीवी देख के, वीडियोस देख के जितना आ सकता है मैं करता हूँ। डायरेक्टर एक हैं शिराज हेनरी जी, उन्होंने मुझे एक्टिंग का वर्कशॉप दिया, डायरेक्शन का वर्कशॉप दिया। सो, इस तरह से खुद करते करते फिर हमारे जो यहाँ के एक डायरेक्टर हैं, नेपाली मूवीज़ करते हैं, वो मिस्टर शिवा कुमार जी, उन्होंने मुझे एक फ़िल्म में कहा कि सर आप इस फिल्म में करो Gupt. तो एक थ्रिलर मूवी था। तो जब वो मूवी में मैं एंट्री हुआ तो उसमें मैंने डायलॉग और स्क्रीन प्ले फिफ्टी परसेंट तक मैंने दिया।
अच्छा।
तो वहाँ का जो डायलॉग्स था, स्क्रीन प्ले था, फिफ्टी परसेंट से लेके तो मूवी का जो प्लॉट था, स्टोरी लाइन था, वो सब मेरे हाथ में दे दिया। बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ उनका। उन्होंने मुझे दिया कि सर आप इसको बनाइए कुछ, तो मैंने उसको थोड़ा थ्रिलर टाइप में लेके गया। उसके बाद अभी जो वो भी काफ़ी अच्छी उसका अच्छा रिस्पॉन्स मिला ऑडियंस से। अभी जो नेक्स्ट आने वाला है वो है Mission Charlie. तो Mission Charlie भी कुछ ऐसा था कि स्टार्टिंग में मैं इस प्रोजेक्ट का हिस्सा नहीं था, लेकिन जब बना आफ्टर ट्वेंटी परसेंट वो वीडियो मूवी शूट हो चुका था, जब बना उसके बाद से लेके जितना हद तक मूवी कंप्लीट होने तक स्टोरी और डायलॉग फिर से मेरे ऊपर जिम्मेदारी आई कि मैं लिखूं, और ऑफ कोर्स वहाँ पे मुझे भी कहा गया कि मैं भी एक लीड कैरेक्टर प्ले करूं। तो वो मूवी 25 तारीख को रिलीज़ होने वाली है आईएमसी हॉल में। तो ऑफ कोर्स उस मूवी के बारे में तो अगर आप बाद में बात करना चाहे तो अलग बात है, तो मैं ज़रूर मेंशन करूंगा बिफोर we हम लोग ये ख़त्म करने से पहले। तो उससे पहले देखते हैं कि आप और और क्या जानना चाहते हैं।
हम्म हम्म। तो जैसे आपने कहा कि इतना स्कोप नहीं है, इतना कुछ नहीं, बट आजकल थोड़ा ही सही बट हो रहा है, डेवलप्ड हो रहा है हमारे यहाँ पर भी। आप जैसे लोग और आप जैसे लोग को देख के शायद और भी कोई युवा या फिर कोई भी वो लोग भी शायद आना चाहे, वो लोग भी शायद आ, क्योंकि वो लोग भी शायद आज ऐसा हो सकता है कि आज घर पे आपकी बात सुन के वो लोग भी घर पे बैठ के सोच रहे हैं कि काश मैं भी कर पाता। तो आप उनको क्या कहना चाहोगे कि क्या स्कोप है नागालैंड में, क्या वो कर सकते हैं?
नहीं, अभी इस इस दौर में तो बहुत ज़्यादा स्कोप है अभी इस इस एट प्रेजेंट, क्योंकि आप सबको पता है आजकल YouTube एक्सेस करना बहुत ईजी हो गया। हर कोई अपना वीडियो खुद बना के डाल सकता है और बहुत सारे ब्लॉगर्स आ चुके हैं, व्लॉगर्स सॉरी आ चुके हैं हमारे टाउन में और काफ़ी अच्छा कर रहे हैं और उनके थ्रू से, YouTube के थ्रू से सबको जान रहे हैं। तो आज वो नहीं रहा कि कोई आपको कास्ट करे तो ही आप देख पाए, दुनिया आपको देख पाएगी। आज आप खुद को कास्ट कर सकते हो, अपना वीडियो बना के खुद डाल सकते हो, आप वहीं पे हिट हो जाओगे। जहाँ तक रही मूवी की बात, हाँ, मूवी में एक अलग ही टैलेंट चाहिए जो जस्ट एक गाना बजा के डांस करना उतना तक सीमित नहीं है।
आपने सही कहा, बहुत सारे लोग हैं, इंटरेस्टेड लोग हैं जो आना चाहते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो कहाँ अप्रोच करें उनको नहीं पता। सेकेंड बात ये होता है कि जो भी हो ट्रेनिंग चाहिए होता है। मैं खुद भी इस बात को मानता हूँ कि मैंने वो ट्रेनिंग शायद नहीं लिया अभी तक, लेकिन देख देख के सीखा हूँ। वो इसलिए मैंने लाइक क्योंकि मैं इंटरेस्टेड था तो देख के सीख लिया, लेकिन हाँ शायद हर किसी को ये नहीं होता कि मैं देखूँ और सीखूँ। तो पर्टिकुलरली अगर कोई ट्रेनिंग स्कूल हो तो शायद ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिलेगा इस पर्टिकुलर फील्ड को। और आजकल कोई भी, मैं तो ये बता रहा हूँ, अगर आप में ये टैलेंट है या फिर पैशनेट है, टैलेंट से पहले अगर आप पैशनेट है कि मैं करना चाहता हूँ, तो I don't think आजकल के लाइक पर्टिकुलर जनरेशन में तो ये कोई ज़्यादा नामुमकिन काम है, क्योंकि इंटरनेट है, हर कोई देख रहा है, Facebook है, Instagram है। थ्रू Instagram और Facebook और YouTube के ज़रिए ही कितने सारे टैलेंटेड आर्टिस्ट हमारे नागालैंड में कितने सारे उभर के आए हैं। सो I think आजकल स्कोप बहुत है, लेकिन वही है, आप आपको भी कुछ मेहनत तो करना पड़ेगा। पैशनेट है, मेहनत करना पड़ेगा। अगर ऐसा भी नहीं है कि मैं बैठा हूँ तो मुझे कोई बुला के बोल दे भाई तू करो, ऐसा कभी नहीं होगा। खुद से थोड़ा इंटरेस्ट लेना पड़ेगा और टाइम देना पड़ेगा। तो बस वही है, अपना भी वही चलता है कि अभी रोटी रोज़ी रोटी कमाए या पैशन के पीछे भागे तो थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है, झूठ नहीं बोलूँगा इसीलिए, लेकिन फिर भी जितना तक हो सके अपने कम लेवल पे उतना मैं ट्राई करता हूँ कि करूँ। सो ये मेरा ओपिनियन है। अगर आप लोग रियली पैशनेट है तो ऑब्वियसली हमारा भी एक प्रोडक्शन टीम है जिसका मैं हिस्सा हूँ, श्री बालाजी प्रोडक्शंस। तो हम लोग कंसंट्रेट करते हैं हिंदी वीडियोस, हिंदी सीरियल्स बनाने में या मूवी प्रोजेक्ट्स के हम लोग और भी काम कर रहे हैं। उसके लिए हम लोगों को बहुत सारे कैरेक्टर्स चाहिए होंगे। तो ऑब्वियसली अगर आप लोगों को इंटरेस्टेड है तो आप लोग जुड़ सकते हैं हमारे साथ, आपके हिसाब से ही आपको कैरेक्टर दिया जाएगा। तो इतना तो मैं अपने लेवल पे कर सकता हूँ कि किसी को अगर इंटरेस्टेड है तो आप लोग ज़रूर आइए, कांटेक्ट कीजिए श्री बालाजी प्रोडक्शंस में। मैं contacts at the end of the show आप लोगों को शेयर कर दूंगा। तो अगर है और आप लोग किसी कैरेक्टर में फिट होते हैं, हंड्रेड परसेंट हम आपको लेंगे। So that's all I can do, इतना ही कर सकता हूँ मैं।
और जैसे आपने बताया कि हर चीज़ का प्रॉपर ट्रेनिंग चाहिए और हम लोग को ये भी पता है कि उसके लिए भी शायद इतना स्कोप नहीं है प्रॉपर स्कूल कहें तो मेरा ये सवाल है कि क्या ऐसा हो सकता है कि आने वाले समय में, क्योंकि आप लोग कह सकते हैं कि यहाँ का जो शुरुआत, दौर की जो शुरुआत की है वो आप लोगों ने की है, तो आने वाले समय पे कि आप लोगों का कोई स्कूल, आप लोग या फिर कुछ ऐसा जहाँ पर कोई आके सीख पाए, कोई आके इस फील्ड को सिर्फ टेक्निकल लाइंस में ना जाके अपने पैशन को फॉलो करके भी फॉशन फॉलो करने के लिए स्कूल में ज्वाइन करें या फिर ऐसा कुछ?
हाँ, पहले देखिए, अगर मैं ये भी नहीं एग्जैक्टली कहूँगा कि हम लोगों ने ही वो दौर शुरू किया। एक्चुअली ये दौर शुरू हो चुका था बहुत पहले से, नागालैंड में बहुत सारे मूवीज़ बने थे, लेकिन शायद ऑडियंस को और लार्जर स्केल में चाहिए और बड़ा स्क्रीन, क्योंकि हम लोग बड़ा स्क्रीन देख के इतना प्रभावित होते हैं या फिर इतना फैसिनेट हो जाते हैं कि हमारे अपने लोगों के काम हम लोग इग्नोर कर देते हैं। अभी कोई भी एक मूवी अगर लग गया जो हमारे लोगों ने बनाया, वो कितने लोग देखेंगे, लेकिन आज अगर कोई बड़ा हीरो हीरोइन का लग गया तो शायद उसी वजह से हम लोग थोड़े से पीछे हट रहे हैं। लेकिन जैसे मेरे कुछ दोस्त हैं जिन लोगों ने अलग अलग YouTube चैनल्स बनाए हैं, नागामीज में जो चलते हैं, बहुत बढ़िया बनाया, लेकिन शायद मुझे लगता है कि ऑडियंस, ऑब्वियसली आजकल ऑडियंस बदल रही है, ऑडियंस का थिंकिंग बदल रहा है, हम लोग कंटेंट के पीछे भागते हैं, ना कि सिर्फ बड़ा एक्टर हो या बड़ा स्टाइल हो तो ही फिल्म चले, ऐसा नहीं है। तो हाँ, लेकिन आपने जो कहा, मैंने देखा है कुछ कुछ स्कूलों में, इवन हमारे स्कूल में भी ड्रामा के लिए अलग सा एक सेक्शन होता है कि जहाँ पे ड्रामा सिखाया जाता है बच्चों को, जो लोग इंटरेस्टेड है। तो बचपन से बच्चे लोग अभी फिर स्कूल में स्किट्स होते हैं, ड्रामा कंपटीशंस होते हैं, तो स्कूल्स में भी आजकल ये सब चीज़ें डाला जाता है, क्योंकि सिर्फ पढ़ाई लिखाई ABCD से बढ़ के भी कुछ है अगर दुनिया में आए। सो I think ये एंटरटेनमेंट जोन भी कहीं ना कहीं स्कूल्स में ऑलरेडी शुरू हो चुका है। जहाँ तक रही एक्टिंग स्कूल की बात, जैसे ये हो गया हमारे नेशनल ड्रामा स्कूल्स जो हो गए हैं दिल्ली में या मुंबई में, तो वो लोग पर्टिकुलरली एक्टर्स को ट्रेन करते हैं। उस तरह का ट्रेनिंग करने के लिए I think अभी तक हमारे यहाँ पे वो स्कोप नहीं आया है, और ना ही मैं झूठ नहीं बोलूँगा, ना ही मैं उतना लायक बन पाया हूँ कि मैं किसी को एक्टिंग सिखा सकूँ, क्योंकि ये सब चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग चाहिए। अगर मैं टीचर बना हूँ एक फील्ड में तो मुझे, मैंने उसके लिए बहुत मेहनत की है, तो अभी मैं खुद एक्टिंग कर रहा हूँ, एक्टिंग सीख रहा हूँ देख देख के। तो चाहिए हमारे टाउन में, हमारे स्टेट में ऐसा स्कूल चाहिए जहाँ पे एक्टिंग के लिए कुछ अलग हो, एक्टिंग का सिखाया जाए, ताकि नागालैंड एक फिल्म इंडस्ट्री बन के आगे आए। जिस तरह से हम लोग देख रहे हैं बॉलीवुड, हम लोग देख रहे हैं, वो हिंदी फिल्म से जुड़ी हुई है। छोटे से नाइनटीन थर्टी सेवन में एग्जैक्टली भूल गया, I think nineteen thirty seven या थर्टी वन में फर्स्ट मूवी आई थी बॉलीवुड की, Alam Ara, the first Bollywood movie with sound. पहला मूवी जो आया था वो था राजा हरिश्चंद्र, लेकिन उसमें कोई साउंड नहीं था। तो फर्स्ट ऑडियो फिल्म आया था आलम आरा। उसके बाद से अगर हम लोग चेंजेस देखें तो बहुत चेंजेस है हमारे बॉलीवुड में। लेकिन हाँ, आपके क्वेश्चन पे अगर आता हूँ कि हाँ, हमारे टाउन में हम अगर कोशिश करें तो शायद हमारे लेवल पे जितना हो सके हम लोग एक स्कूल बोले या ड्रामा ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बोले, हम लोग ट्राई करेंगे इन द नियर फ्यूचर, अगर हमारे प्रोजेक्ट सक्सेसफुल होते हैं, क्योंकि पैसा चाहिए। <laughs> सीधी बात, एट द एंड नो बकवास, पैसा चाहिए कोई भी काम करने के लिए भी। तो देखते हैं, लेकिन इसके बारे में भी सोचेंगे।
अब पैसे से मुझे एक सवाल याद आया, जो कि मैं हर एक मेरे जो जिनका भी मैं इंटरव्यू लेता हूँ उनको मैं पूछता हूँ कि क्या ये आज के टाइम पे कोई लाइक पर्टिकुलरली क्या दीमापुर में इतना स्कोप खुला है? हाँ YouTube पकड़ लूँ या फिर एक्टिंग पकड़ लूँ, क्या दीमापुर के ऑडियंस अगर चाहें तो सिर्फ YouTube या इससे अपना रोज़गार चला पाएंगे?
अभी YouTube के इतने सारे क्राइटेरियाज आ चुके हैं या फिर इतने सारे लाइक उन लोगों के मोनेटाइजेशंस के रूल्स आ चुके हैं, तो जब तक आप अपने पर्टिकुलर वीडियोस बनाने में एक्सेलेंट ना हो तो मुझे नहीं लगता कि आप सिर्फ वीडियो के ज़रिए आप कुछ कर पाएंगे। बनाने को तो बहुत बना चुके हैं, लाइक आप देखते भी होंगे वीडियोस में सबसे ख़राब वीडियो भी सबसे मिलियंस लाइक मारते हैं, सबसे अच्छे वीडियोस भी, लेकिन मीडियोकर होकर रहना वो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। ठीक है, तो YouTube बनाना, चैनल बनाना कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसीलिए YouTube ने भी दिया है कि हम अगर आपको पैसा दे रहे हैं तो आप भी कुछ कंटेंट दो ताकि लोग देखें। तो सिर्फ इसके ज़रिए at this at this present जो सिनेरियो मैं देख रहा हूँ, शायद उतना पॉसिबल नहीं है कि आप सिर्फ YouTube की इनकम से अपने घर चला सको, क्योंकि आपको इसके लिए बहुत ज़्यादा एक्सीलेंट होना पड़ेगा आपको। लाइक ये मैंने देखा है बहुत सारे यूट्यूबर्स है, उनका फुल टाइम वर्क ही हो गया अभी YouTube, क्योंकि बहुत ज़्यादा काम होता है। एक वीडियो बनाना, उसको एडिटिंग करना, फिर उसको बना के पोस्ट करना, फिर जैसे फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे आप कुछ भी बोल दोगे तो भी नहीं होगा, अगर ये ऑब्जेक्शनेबल हुआ तो भी वहाँ पे कुछ ना कुछ पहुँच जाएगा। तो बहुत सारे रिस्क फैक्टर्स हैं। और लेकिन अभी भी दीमापुर टाउन में इतना तो नहीं हुआ कि मुझे नहीं लगता, अगर कोई कमा रहा है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इतना भी आगे पहुँच गए हैं हम लोग कि सिर्फ YouTube के इनकम के ज़रिए हम अपना घर चला सकेंगे। It's बहुत तकलीफ होती है वो तो।
तो अभी थोड़ा आप हम थोड़े एक्टिंग से हट के अपने आपके प्रोफेशनल मतलब टीचिंग लाइन में थोड़ा आ जाते हैं। आप टीचिंग लाइन जो है आपका, आप ऑब्वियसली शायद ही कोई हो यहाँ पर जो आपको ना पहचानता हो एज ए टीचर, आपने बहुत स्कूलों पे काम किया है। और ये टीचिंग लाइन आपका कैसा था? आपने एंजॉय किया, आप एंजॉय कर रहे हो या आप सोच रहे हो कि नहीं ये ठीक है साइड में चल रहा है, मेरा मेन फोकस तो एक्टिंग है?
जी नहीं, ये ये कभी थॉट आया नहीं दिमाग में। जब से टीचिंग स्टार्ट किया है मैं फुल टाइम डेडिकेटेड टीचिंग में ही अपना ध्यान दिया है। साइड बाय साइड जैसे मैंने कहा ना, जो चीज़ हमें ज़्यादा इनकम देती है, मेरा हमारा दिमाग वहीं पे पहले भागता है। तो वही हुआ मेरे साथ। अभी मेरे घर मेरा घर की रोजी रोटी चल रहा है मेरे टीचिंग से, और सही मायने में ये कहूँ तो कि मैं टीचिंग बहुत ज़्यादा एंजॉय करता हूँ, क्योंकि टीचिंग में ही मैंने बहुत ज़्यादा कुछ सीखा है एक्टिंग के बारे में। एक स्टूडेंट को अपने बातों पे फोर्टी मिनट्स अपने तरफ अट्रैक्ट करके रखना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा टफ है।
मैंने देखा है क्योंकि स्टूडेंट्स लोग बहुत जल्दी लाइक उनका माइंड डाइवर्ट हो जाता है। तो फोर्टी मिनट्स तक एक टीचर जो अपने स्टूडेंट्स को अपनी तरफ खींच के रखे और सिर्फ खींच के नहीं रखे, वो जो सब्जेक्ट है उसको पढ़ाए भी और समझाए भी, तो आई थिंक ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क है। तो आज एट प्रेजेंट शायद मुझे फिफ्टीन ईयर्स प्लस हो चुके हैं टीचिंग करियर में, तो अभी तो नो लुकिंग बैक, क्योंकि मैं एंजॉय करता हूँ अपना हर दिन टीचिंग में, और हर साल नए तरह के स्टूडेंट्स मिलते हैं और एक ही क्लास में तीस अलग स्टाइल के बच्चे मिलते हैं, तो शायद उनको टैकल करना, उनको समझना, उनको पढ़ाना, वो बहुत ज़्यादा एंजॉय है। अगर आप लोगे इसको बहुत ज़्यादा एंजॉय है, लेकिन अगर आप सोचोगे कि बस पढ़ा रहा हूँ ताकि पैसा मिले तो आप कभी एंजॉय नहीं करोगे। लेकिन इसको छोड़ के भी ऑब्वियसली जो मैं कहता हूँ अंदर में तो वो एक्टिंग करूँ, ये डांस करूँ, वो सब रहता है। तो इसके लिए मैं बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ हमारे जितने भी डायरेक्टर या फिर मेरे पुराने प्रिंसिपल भी हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा एनकरेज करते हैं कोई भी प्रोग्राम में कि हाँ सुदीप तो तुम ये करो वो करो, या कोई भी कहीं भी, भी कुछ हो जाए मैं खुद जाके पार्टिसिपेट करता हूँ, या फिर अभी भी जो मूवीज़ कर रहा हूँ वहाँ पे भी मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला, बहुत ज़्यादा एनकरेजमेंट मिला। तो उनकी खुशी और उनका अप्रिसिएशन देख के अपने आप वो कॉन्फिडेंस आ जाता है कि नहीं कर सकता हूँ, टीचिंग चल रहा है उसको बहुत अच्छे तरह से करूँ, साइड बाय साइड जो ये हो रहा है कर लूँ, वो टाइम अपना मैनेज के ऊपर है, वो बस कर लेता हूँ, बस मुझे खुद भी नहीं पता कैसे करता हूँ, हो जाता है, बस ये अपने इंटरेस्ट के ऊपर है।
इसी सवाल के साथ थोड़ा एक ट्रिकी सा क्वेश्चन मैं पूछना चाहूँगा कि आप अपने आप को इन फ्यूचर सपोज चलिए बात करते हैं टेन इयर्स ट्वेंटी इयर्स, लेकिन इन फ्यूचर एज ए टीचर देखते हैं या एज एन इस्टेब्लिश्ड एक्टर देखते हैं?
अब देखिए ये तो आपने खुद ही बोल दिया ट्रिकी है, तो आंसर भी बहुत ज़्यादा ट्रिकी होगा। अभी जैसे मैंने कहा अगर हमारा प्रोजेक्ट्स वैसा चले, अगर जैसे मैंने बहुत सारे ऑडिशंस भी दिए, जैसे जी फाइव में मैंने ऑडिशन दिया, अमेजन प्राइम में मैंने ऑडिशन दिया, अभी वहाँ पे अगर कुछ बन जाए, ठीक है, एक एस्टेब्लिश एक्टर जो होता है, अभी एक्टर बनने के लिए जैसे कि आजकल हो गया एज का कोई बाउंडेशन नहीं है। Boman Irani one of the greatest actor in Bollywood, वो भी इतने एजेड होके उनको मिला ब्रेक। तो ये नहीं कहूँगा कि हाँ टीचिंग पूरा पूरी छोड़ देने का मन है मुझे, लेकिन अगर एक्टिंग में कुछ हुआ इन फ्यूचर तो देखते हैं अभी किस में ज़्यादा टाइम मिलता है मुझे, मैं शायद उसी में रहूँगा। अभी इसका आंसर तो मैं तभी दे सकूँगा जब मैं बन जाऊँगा, तब तक अगर आप लोग मुझे याद रखें तो शायद फिर आऊँगा।
ज़रूर ज़रूर। तो शायद कभी फ्यूचर बॉलीवुड डे में पूरे बॉलीवुड एक्टर के साथ बात करेंगे हम। तो जैसे बॉलीवुड डे की बात की मैंने, तो बढ़ते हैं बॉलीवुड की ओर। पर्टिकुलरली सब आदमी जानते हैं, सब इंसान जो जो आपको पहचानते हैं या फिर नहीं भी पहचानते हो बट आपको अपने आपके नाम से जानते हैं दीमापुर के, सब जानते हैं कि बीइंग सुदीप्त It's a famous name आपका बहुत टाइम आपका Facebook नाम भी था, अभी शायद आपने हटा दिया है वो। और सब जानते हैं कि शायद शायद ही कोई आप जैसा फ़ैन होगा सलमान खान का। तो ये क्रेज़ सलमान खान का, ये इसके बारे में आप बताइए।
अब सलमान खान का फ़ैन मैं कब कैसे बन गया ये, हाँ ये मुझे याद है, एग्जैक्टली मुझे याद है जब मैंने, जैसे मैंने कहा मैं मूवी का कीड़ा इतना था मेरा, मैं जब एग्ज़ाम पकड़ लीजिए कल एग्ज़ाम है, ऑफ कोर्स जो लोग बच्चे अगर सुन रहे हैं इस वीडियो को तो ऑडियो को, तो आप लोग ये मत कीजिएगा, मैं कल अगर एग्ज़ाम है तो मैं आज बैठ के एक मूवी ज़रूर देखूंगा। और मेरा ये था, इवन क्लास टेन के मैथ्स एग्ज़ाम में भी मुझे आज भी याद है, कल अगर मेरा मैथ्स एग्ज़ाम था, मैं आज बैठ के, तब केबल टीवी हुआ करता था, आज भी है लेकिन तब सिटी केबल हुआ करता था, तो वहाँ पे बैठ के मैंने तुम बिन मूवी देखा, क्योंकि उसी दिन रिलीज़ हुआ, वो लोग सिटी केबल में चलाए थे और मैं first day first movie miss नहीं करना चाहता था, और नेक्स्ट डे मेरा मैथ्स एग्ज़ाम था, तो इतना अंदर था मेरा कीड़ा। तो उसी तरह से लाइक, और मैथ्स एग्ज़ाम मेरा अच्छा हुआ, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सब लोग यही करें। तो प्यार किया तो डरना क्या, ये मूवी था जहाँ से मैं सलमान खान का फ़ैन बन गया, and specially the song ओ ओ जाने जाना, तो वो मेरा टैगलाइन सॉन्ग बन गया, जो मैं जहाँ भी जाता हूँ, जहाँ भी प्रोग्राम करता हूँ, अगर कोई मुझे बोलता है कि सुदीप्ता एक डांस, तो ऑब्वियसली हर कहीं पे तो मैं बसंती बन के शुरू नहीं हो जाता हूँ, लेकिन अगर ये म्यूज़िक चलता है तो वो अपने आप मेरा बॉडी के हॉर्मोन्स जो है वो अपने आप जाग जाते हैं, तो अपने आप वो शुरू हो जाता है मेरा डांस। तो उस फिल्म से लेके पता नहीं क्यों मैं सलमान खान का बहुत बड़ा फ़ैन हो गया। फिर उनका एक्टिंग के बारे में कुछ नहीं बोलूँगा, लेकिन उनका जो एटीट्यूड है, उनका जो पर्सनालिटी है, शायद ही कोई और एक्टर उतनी इतनी देर तक वो उसको मेंटेन कर पाया है, मैंने देखा है। हाँ, मैं अमिताभ, वो लोग सबका अलग अलग स्टाइल होता है, अमिताभ बच्चन बोल लीजिए, शाहरुख खान का भी मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। एंड एट प्रेजेंट अगर बोलूँ, लाइक आफ्टर शाहरुख खान अगर मैं किसी का फ़ैन बना हूँ तो वो है ऋतिक रोशन, एक्टिंग के वजह से। लेकिन अभी भी मैं अगर पर्सनालिटी और ख़ुद को एक जैसे ऑरा बोलते हैं, वो सलमान खान का जो ऑरा है वो मुझे सब एक्टर्स में नहीं दिखता। तो पता नहीं क्यों मैं अपने आप वो कनेक्ट हो गया। तो और बचपन से ही मैं वो, वो देख के वो सलमान खान का जो ब्रेसलेट पहले ये मार्केट में दस रुपये में मिलता था, तो वो खरीद के लगाता था। लेकिन कुछ साल पहले ऐसा हुआ कि मेरे माँ ने खुद से मुझे मेरे लिए वो ब्रेसलेट बना के मुझे दिया, बोला चलो ठीक है। तो अभी तो वो मेरे लिए मतलब कि लकी चार्म जैसा ही है, मेरे हाथ में हमेशा रहता है। सो वो हो गया मेरा। और पता नहीं क्यों कहीं ना कहीं ऑफ कोर्स सलमान जैसा करोड़पति तो नहीं बन पाया, लेकिन कहीं ना कहीं उसके लाइफ के साथ कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कनेक्ट हो जाता है। मेरा चाल ढाल लोग बोलते हैं, मैं इंटेंशनली नहीं करता। अगर आप लोग सुन रहे हैं तो मैं बता दे रहा हूँ, मैं इंटेंशनली ऐसा नहीं करता, मैं ऐसा ही हूँ। अगर मैच होता है तो ये एक कोइंसिडेंस है, लेकिन मैं ऐसा नहीं हूँ। डायरेक्टली मैं सलमान को कॉपी नहीं करता, वो मैं ऐसा ही हूँ, बस सीधी बात है। तो अभी अगर आपको लगता है कि मैं कॉपी कर रहा हूँ तो ये कॉपी नहीं है भाई, मैं Sudipta Chakraborty भी ऐसा ही है। इसीलिए मैंने Facebook से वो बीइंग Sudipta हटा के Sudipta Chakraborty कर दिया कि भाई ये है ये बंदा। सो बस यही है।
अच्छा, तो सिर्फ सलमान खान नहीं, हमने ये भी सुना है कि आप जैकलिन फर्नांडिस की भी बहुत बड़ी फ़ैन हैं और आपके एक बर्थडे में उन्होंने आपको विश भी किया है, तो वो एक्सपीरियंस वो सब बताएं थोड़ा।
वो actually thanks to a friend, उन्होंने एक्चुअली ये <clears throat> अरेंज किया था मेरे लिए। उनको पता है कि मैं जैकलिन का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, तो ऑब्वियसली बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, पता नहीं लाइक पसंद है मुझे, बहुत पसंद है। तो उन्होंने ही शायद किसी तरह से अरेंज किया, और जब मैंने वो एक्चुअली मेरे लिए बहुत बड़ा बर्थडे सरप्राइज़ था, और वो भी मेरे एक स्टूडेंट ने किया मेरे लिए। हाँ, क्योंकि जैसे कि आपने कहा कि सबको पता है मैं जैकलिन का या सलमान का फ़ैन हूँ, उन, उसने शायद सोचा था कि सलमान का बर्थडे विश मेरे लिए लाए, लेकिन उसका मेरा स्टूडेंट का नाम है संस्कृति, सो मैंने उसको पढ़ाया, इवन गोद में लिया है, तब से लेके अब तक वो बहुत बड़ी हो चुकी है। तो उसको पता है कि हाँ सर सलमान के फ़ैन है, तो सलमान मिला नहीं तो चलो क-, किसी तरह से जैकलिन से उसने ये करवा ही दिया। मतलब यार जब मैंने देखा तो इट वाज बहुत ज़्यादा खुशी हुई मुझे भी। तो बस यही है जो क्या पता कभी ना कभी मिल लूँगा।
हम लोग की भी दुआ रहेगी। आ, जैसे आज हम लोग बॉलीवुड की बात कर रहे हैं, वैसे आजकल बहुत एक चीज़ बहुत ट्रेंड में चल रहा है, वो है बॉयकॉट बॉलीवुड। ये बहुत ही ट्रेंड में हो रहा है, तो इसके बारे में आपका क्या विचार है?
देखिए बॉयकॉट पता नहीं लाइक ये किस ओपिनियन में ये बॉयकॉट चीज़ शुरू हुआ, लाइक क्या रीज़न है कि हम लोग बॉयकॉट करें इसको, ठीक है। जैसे मैं कह रहा हूँ कि बॉलीवुड का जो शुरू हुआ, ये बॉलीवुड एक दो दिन में शुरू नहीं हुआ कि आज हम लोगों ने चाहा कि बॉयकॉट करें तो कर दे। ये एक बहुत बड़ा फाउंडेशन है, क्योंकि आज अगर ये टूट गया तो आई डोंट थिंक कि हमारे जितने भी लाइक Hindi मूवीज़ बोलिए या फिर सिर्फ मूवी, सिर्फ एक मूवी नहीं होता, हमारे इमोशंस के साथ जुड़ा हुआ एक अटैचमेंट बहुत ज़्यादा होता है। जैसे नाइनटीन फोर्टी थर्टी पहला मूवीज़ के बारे में मैंने आपको बोला कि आलम आरा है, 1940 से लेके 60 तक वो हो गया था एक golden era of Bollywood cinema. Golden era जब आया था लाइक, uh, श्री 420, राज कपूर जी का मूवी, मदर इंडिया, वो सब मूवीज़। फिर 60 टू 80 में बहुत बड़ा डिफरेंस आ गया मूवी में। डिफरेंस लाइक ज़्यादा कलर्स, एक्शंस, 60 टू 80 वो हो गया सेकेंड फेज का, जहाँ पे आनंद जैसा मूवी या फिर शोले, तो अब तक जो लीजेंडरी मूवी है, तो उस टाइप के मूवीज़ बनना शुरू हो गए, मल्टी कलर्स लाइक उस तरह के। फिर आया 80 से 2000 का, जहाँ पे गाने, ऑब्वियसली गाने पहले से भी थे, लेकिन गाने डांस ज़्यादा आ गए, मिस्टर इंडिया टाइप मूवी जो मिस्टर इंडिया हुआ। उसके बाद 2000 से लेके अब तक जो चल रहा है, यहाँ पे बहुत बड़ा जंप है। टेक्नोलॉजी, फिर जितने भी क्रिएटिविटी है मूवीज़ में, वो सब हम लोगों को देखने को मिलता है। तो मुझे नहीं लगता कि हम लोग अगर बोलते हैं कि बॉयकॉट बॉलीवुड मूवीज़ तो ये कोई अच्छा चीज़ है। बॉयकॉट करना इतने कभी भी अच्छा नहीं होता जब तक जो सामान जो हम लोग देख रहे हैं जिससे हम कुछ सीख रहे हैं। मैं ये नहीं कहता हूँ कि सब अच्छे हैं, वो सब तो कभी भी अच्छे नहीं होंगे। सौ में से अगर एट्टी अच्छे हैं तो हम लोग एट्टी को क्यों नहीं उठाते? हम लोग ट्वेंटी के पीछे क्यों भाग रहे हैं? जो ख़राब है, और ये मेन बात है कि अगर मूवीज़ आ रही है वो हॉल में लगती है, सिनेमा हॉल में लगती है आजकल ओ टी टी प्लेटफॉर्म से। पसंद है देखो, पसंद नहीं है मत देखो। मेरा पॉइंट वो है। मुझे भी बहुत सारे मूवीज़, सलमान खान का मैं इतना बड़ा फ़ैन हूँ, मैंने खुद सलमान खान के मूवीज़ के अगेंस्ट नेगेटिव रिव्यूज़ लिखे हैं। जब मैं रिव्यूज़ लिखता हूँ मूवी देखने के बाद, मैं गारंटीड के साथ लिख देता हूँ कि क्या ख़राब है क्या अच्छा है। तो मैंने सलमान के मूवीज़ के बारे में नेगेटिव भी लिखे हैं, पॉजिटिव भी लिखे हैं। तो वो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, मुझे अगर पसंद आ रहा है तो मैं देखूंगा, नहीं आ रहा है तो मैं दे-, नहीं देखूंगा। इसके लिए मैं बॉयकॉट ही कर दूँ, इसका ये कोई मतलब नहीं होता। हाँ, कुछ ऑब्जेक्शनेबल सीन है जिसके लिए सेंसर बोर्ड होते हैं, तो सेंसर बोर्ड को शायद अगर हम लोग अपना काम करने दें, उसके बाद अगर कुछ बुरा लगता है हम लोग अपना पॉइंट ऑफ व्यू प-, दे सकते हैं। लेकिन पूरा पूरी बॉयकॉट कर देना, क्योंकि एक मूवी के पीछे बनाने के पीछे हम लोग जब एक, हम लोग जब बना रहे हैं एक मूवी, कितनी मेहनत लग रही है हमें पता है। दो मिनट का सीन, लेकिन हम लोगों ने तीन घंटा लिया शूट करने के लिए। तो उसी तरह से जो बॉलीवुड के मूवीज़ है वहाँ पे तो I think हज़ारों हज़ारों की तादाद में लोग वहाँ पे नौकरी कर रहे हैं। अगर हम लोग इस तरह से सोचें कि नौकरी कर रहे हैं, उनका घर चल रहा है इस मूवी इंडस्ट्री की बदौलत, एक झटके में हम लोग बॉलीवुड को अगर बैन कर दें तो हम लोग तो बैन कर रहे हैं मतलब हीरो हीरोइन ये लोग को देख के, लेकिन उनका क्या जो लोग बिहाइंड द सीन इतना काम कर रहे हैं, उनका भी तो परिवार है। तो उनको अगर कुछ करना है, उन लोगों के लिए वही अगर ज़रिया है इनकम का, तो हम उनको क्यों बेघर करना चाहते हैं? तो ये बॉयकॉट बॉलीवुड जो है ये शायद लाइक मेरे ओपिनियन में मैं शायद इसको कभी फेवर नहीं करूँगा। दूसरा चीज़ को जैसे पैन इंडिया बोल के आजकल आ रहा है, साउथ मूवीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ावा पा रहे हैं। ऑब्वियसली कोई चीज़ को अच्छा कब कहा जाता है? जब वो अच्छा होता है। सिर्फ अभी सिर्फ साउथ इंडिया क्यों, बहुत सारे हैं। इवन अगर मैं आसाम की तरफ जाऊँ, असमीज मूवी है। अभी अगर नागालैंड की तरफ आऊँ, हमारे जो नागा मूवीज़ या फिर नागा वीडियोज़ हैं जो ड्रीम्स अनलिमिटेड बना रहे हैं और फिर बहुत सारे वीडियोज़ बना रहे हैं, अगर उनको हम लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं, उनको अगर बढ़ावा दे रहे हैं, तो बॉलीवुड जो एक फाउंडेशन इतने पुराने ज़माने से है, उसको अगर बॉयकॉट कर दे तो शायद ये सही नहीं होगा। जो अच्छा है उसको उठाओ, इसका मतलब नहीं ये नहीं है जो है उसको दबाई दो। सो दैट्स माई ओपिनियन. अभी सबका अपना अपना नज़रिया होता है।
अच्छा, ये तो बात हुआ बॉयकॉट का, लेकिन आ- आपका पर्सनल व्यू क्या है? क्या आपको लगता है कि जैसे आपने कहा आप बचपन से देखते हैं और आप और आपने शायद हर एक समय का मूवीज़ देखा है, तो आपको क्या लगता है कि जिस जिस तरह के, अगर मैं अपनी बात बताऊँ तो बच पुराने जो मूवीज़ थे, शाहरुख खान के हो, सलमान को मैंने प्यार किया, आ, कुछ कुछ होता है, वो सारी मूवीज़, वो एक और था, वो एक टाइम था उस टाइम का जहाँ पर लोग पागल थे और शायद उस टाइम में लोग उन एक्टर्स के फ़ैन बन, ज़्यादातर फ़ैन बने हैं मेरे ख्याल से। तो तब तब के जो मूवीज़ थे और आज की मूवीज़ में क्या आपको लगता है कि वो बात नहीं रही, वो स्क्रिप्ट पावर या फिर वो डायलॉग्स, शायद कुछ कमी आ गई है बॉलीवुड स्क्रिप्ट में? क्योंकि मैं पर्टिकुलरली बात कर रहा हूँ जो नॉट ओ टी टी की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ओ टी टी बहुत लोग पसंद कर रहे हैं, ओ टी टी में बहुत सारा प्यार मिल रहा है, लेकिन जो मेन स्क्रीन बॉलीवुड मूवी जो हो रही है उसमें इतना नहीं मिल रहा है, तो इसका क्या रीज़न है?
रीज़न अगर आप ओटीटी को आप बोल रहे हो कि ओटीटी की बात ना करो तो एक्चुअली मेन रीज़न वो भी है, हम लोगों को इतने सारे वेराइटीज़ देखने को मिल गए हैं तो हमारे एक्सपेक्टेशन लेवल बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। पहले के ज़माने में जो मूवीज़ थे वो मूवीज़ ही थे, वो लोग बहुत ज़्यादा मेहनत करके एक मूवीज़ बनाते थे, उसको हॉल में लगाते थे, आज लोग हॉल में ही जाते थे। पकड़ लीजिए मैंने प्यार किया, आपने जैसे बोला मैंने प्यार किया, या डी डी एल जे जिस जो आइकॉनिक मूवीज़ हैं उन, उनको देखने के लिए हम लोग हॉल में जाते थे। तो हमारे लिए डी डी एल जे मतलब हाँ वो शाहरुख काजोल जो खेत में दौड़ रहे, लाइक वो सीन हमारे दिमाग में छपा हुआ है। लेकिन अभी ये हो गया है कि रोमांटिक बोल लीजिए, थ्रिलर बोल लीजिए, लगभग हर टाइप का स्टोरी हम लोग देख चुके हैं। अगर आप थ्रिलर मूवी भी देखने जाओगे तो ऐसा हो जाता है कि आपको पहले से कभी ना कभी पता चल ही जाता है हाँ यही होगा विलन। तो हमारे एक्सपेक्टेशंस लेवल बहुत हाई हो चुके हैं। प्लस ओटीटी की बात ना भी करूँ तो आ ही जाता है, क्योंकि ओटीटी में इतने वेराइटीज़ हैं, तो आप हॉल में जाके जब देखेंगे तो आप सोचेंगे यार मैं इसको क्यों देखूँ, मैं ओटीटी में ही देख सकता हूँ। हाँ, कहीं ना कहीं कंटेंट का अगर मैं बोलूँ बहुत ज़्यादा लूप होल्स आ चुका है बॉलीवुड में। अभी हाल ही में जितने भी मूवीज़ मैंने देखे हैं, कहीं ना कहीं वो लोग वो कंटेंट को मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं। मे बी शायद टेक्नोलॉजी ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, ऑब्वियसली करना भी चाहिए, ग्रीन स्क्रीन यूज़ हो रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं स्टोरी में लूप होल्स आ रहे हैं, जिसके वजह से वो लोग कॉपी कर रहे हैं दूसरे साउथ के फिल्म्स को ये फिर। लेकिन वो भी क्यों नहीं चल, पहले भी कॉपी होते थे, पहले भी बहुत सारे मूवीज़ कॉपीड है, लेकिन आजकल कॉपी होने से ऑडियंस को एक झटके में पता चल जा रहा है, क्योंकि मैंने साउथ का मूवी पहले देखा हुआ है और हिंदी मूवी मैं अभी देख रहा हूँ, तो मुझे पता चल जा रहा है। उसी वजह से क्या हो रहा है, हमें लगता है कि हिंदी मूवीज़ जो बना रहे हैं उनके पास और कंटेंट ना रहा ही नहीं, इसलिए वो लोग साउथ के कॉपी कर रहे हैं। पकड़ लीजिए दृश्यम, दृश्यम वन जब आया अजय देवगन का, इट वाज लाइक बहुत ही बढ़िया फिल्म है, बहुत ही बढ़िया फिल्म है, जिस तरह से सस्पेंस था, ये था वो था। लेकिन मैं ये गारंटी से कह सकता हूँ कि अभी जब दृश्यम टू आएगा, क्योंकि दृश्यम वन बनने के बाद लॉकडाउन आया, ओटीटी का चलन हुआ, दृश्यम टू आई थिंक जो लोग फिल्म देखते हैं, ओटीटी देखते हैं, उन लोगों ने दृश्यम टू देख चुक देख लिया है। अभी अजय देवगन जब वो सेम फिल्म करेगा तो मुझे पता है कि क्या होने वाला है तो मुझे वैसे भी इंटरेस्ट नहीं लगेगा। तो वो हाँ वो है कि शायद स्टोरी राइटर्स जितने हैं या कंटेंट क्रिएटर्स जितने हैं, वो शायद कहीं ना कहीं डगमगा गए हैं। प्लस बॉलीवुड में चमक धमक ज़्यादा आ चुका है तो स्टोरी पे कमती काम कर रहे हैं। जैसे ऑब्वियसली मैंने लिखा था और क्रिटिक भी इसमें भी रिव्यू में दिया था रेस थ्री लोग गए सलमान को देखने, लेकिन मैं खुद फ़िल्म देख के बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब हुआ मेरा। तो कहीं ना कहीं कंटेंट का तो मामला हो रहा है बॉलीवुड में। जब तक वो ठीक नहीं होगा तो शायद ऊपर नहीं उठेगा। अभी जैसे पद्मावत, फिर रणवीर सिंह के जितने भी मूवीज़ आ रहे हैं लाइक एक अलग ही लेवल का ले जाते हैं ये पद्मावत जो भी बोला तो वो लोग अभी भी हैं, बॉलीवुड में अभी भी हैं, लेकिन शायद कहीं ना कहीं डगमगा गए हैं। बोलते हैं ना, एक टाइम आता है, एक फ़ेज़ आता है जहाँ पे बहुत डाउन हो जाता है। साउथ मूवीज़ इतना नहीं था पहले जो अभी हो रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि बॉलीवुड भी नहीं उठेगा। सो, देखते हैं। तो मैं तो कभी नहीं चाहूँगा कि बॉलीवुड मूवीज़ पूरा पूरी साफ़ हो जाए, रहे, क्योंकि मैं अभी भी चाहूँगा सलमान, शाहरुख, अक्षय को बड़े स्क्रीन पे देखना। वो लोग आमिर खान। सो वो लोग अगर हट गए तो शायद हमारा बचपन उनके साथ भी ख़त्म ही हो जाएगा। सो, वही है।
तो आप क्या आप कह रहे हैं कि वो लोग टेक्नोलॉजी या फिर अगर मैं रिसेंट मूवी पकड़ लूँ ब्रह्मास्त्र जो निकला बहुत सारा लाइक इतना high class VFX star cast इतना बढ़िया रणवीर और आलिया जो खुद भी इतने अच्छे एक्टर हैं लाइक उनकी जो आप रणवीर की बर्फ़ी देख लीजिए या फिर आलिया की हाईवेज ये सब एज एन एग्जांपल और भी बहुत सारी है। स्टार किड्स होते हुए भी वो मतलब एक्टिंग में उनके कोई कमी नहीं है लेकिन इस मूवी में शायद तो ये ज़्यादातर उस आप कह रहे हैं कि वो लोग दूसरे चीज़ों में ज़्यादा फोकस कर रहे हैं रेदर की स्टोरी राइटिंग या फिर
हाँ जैसे आपने ब्रह्मास्त्र की बात कही तो ब्रह्मास्त्र में आई थिंक इसमें जितने वी एफ एक्स यूज़ हुए हैं अभी तक शायद इतने अच्छे वी अच्छे V F X I must say अच्छे वी एफ एक्स अभी तक हिंदी फ़िल्म में यूज़ नहीं हुए। इंटरवल तक फ़िल्म में मैं एक जोश था मुझे भी लेकिन इंटरवल के बाद कहीं ना कहीं मुझे लगा कि आ, कहीं ना कहीं वो एक कन्फ्यूज़न था कि ये लोग लव स्टोरी बना रहे हैं या ये लोग एक एक एपिक माइथोलॉजी जो ब्रह्मास्त्र है जिनको जिसको हम लोग जानते हैं ब्रह्म का अस्त्र जिस जिस वर्ड से ये फ़िल्म शुरू होता है कि देव अस्त्रों का अस्त्र हर अस्त्र का देव ब्रह्मास्त्र उससे शुरू होके लास्ट में अगर जब ये फ़िल्म ऐसे ख़त्म होता है कि नहीं प्यार ही सबसे बड़ा अस्त्र है ये है वो है तो कहीं ना कहीं मुझे फील हुआ पता नहीं दूसरे ऑडियंस को ऑब्वियसली फ़िल्म 410 करोड़ में ये फ़िल्म बनी है। अभी पता नहीं शायद 200 करोड़ तो पार कर चुकी है अभी सेकेंड वीक चल रहा है। लेकिन हाँ कंटेंट में कहीं ना कहीं जब सेकेंड पार्ट मैंने मूवी का देखा तो लगा कि लाइक मैं एज एन ऑडियंस मुझे नहीं लगा जो मैंने पैसा दिया वो वर्थ है कि हाँ वीएफएक्स देखा मैंने ठीक है लेकिन अगर मुझे वीएफएक्स ही देखना होता तो शायद बाहुबली वन बाहुबली टू है।
बहुत सारे मूवीज़ हैं आजकल तो बिना वीएफएक्स के मूवीज़ बनते ही नहीं है। तो लेकिन सिर्फ वीएफएक्स और टेक्नोलॉजी के ज़ोर पे अगर मैं फ़िल्म को रखना चाहूँ तो शायद कमज़ोर हो गई, क्योंकि हम लोग अगर इरफान खान के मूवीज़ देखें वो उसमें वीएफएक्स नहीं था, लेकिन इरफान खान जब उस, उनका presence, simplicity of acting, Nawazuddin Siddiqui, उनके simplicity of acting, Pankaj Tripathi, उनके वजह से आजकल ऑडियंस फिल्म देखते हैं कि पंकज त्रिपाठी है तो भाई कुछ अच्छा फिल्म होगा, इरफान खान था तो अच्छा फिल्म होगा। तो वही एक कंटेंट अगर हो तो शायद वीएफएक्स हम कम यूज़ करें तो चलेगा, लेकिन वीएफएक्स ज़्यादा डाल दें और उसमें स्टोरी में ऊपर नीचे होते रहे, उथल पुथल होते रहे, दुनिया भर के स्टार कास्ट डाल दें। शाहरुख खान था उसमें, अगर आपने अच्छे से देखा होगा और जिन्होंने भी देखा होगा तो सबको पता है, उसमें आई थिंक रणवीर की माँ का जो रोल है वो आई थिंक दीपिका पादुकोण है। अभी जो देव ये आने वाले हैं, ध्रुव जो नेक्स्ट देव, वो अभी शायद देखते हैं कौन होगा। सो, लेकिन ज़्यादा स्टार कास्ट भी होना भी एक प्रॉब्लम हो जाता है। प्रोड्यूसर या डायरेक्टर वो लोग सोचते हैं किसको ज़्यादा फुटेज दें, इस चक्कर में सब कुछ डूब जाता है। तो पता नहीं, अभी देखते हैं, क्योंकि बड़े सारे स्टार कास्ट के मूवीज़ भी हम लोगों ने देखे, हम साथ साथ है, इतने सारे स्टार कास्ट, लेकिन फैमिली मूवी चल गई, इतनी बड़ी फिल्म चल गई। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता कि सिर्फ टेक्नोलॉजी के दम पे फिल्म चला देंगे। हम लोग यहाँ पे मूवीज़ कर रहे हैं, ऑब्वियसली हम लोग लोकल मूवीज़ करते हैं, हमारे पास कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, ना रोप केबल ना कुछ, फिर भी हम लोगों ने इस मूवी में एक्शन डाला है, उस तरह का, उस कैटेगरी का थोड़ा बहुत एक्शन डाला है। इसलिए मैं चाहूँगा कि आप लोग आएँ और देखें, देख के एटलीस्ट खुश होके जाएँ उस फिल्म से।
ज़रूर ज़रूर। तो आपने जैसे आपने बात की नवाजुद्दीन सिद्दीकी, पंक, पंकज त्रिपाठी और आपने ऋतिक रोशन, रणवीर सिंह की भी बात की। दोनों हर हर कोई अपने अपने जॉनर में एक फिट, अपने अपने जॉनर में एक अच्छे एक्टर है। लेकिन हर कोई लाइक कोई भी अगर एक आदमी अगर घर में बैठ के सोचता है, वो सोचता है कि अगर मुझे एक्टर बनना हो, अगर मुझे लीड रोल में हीरो का रोल करना है, तो सबसे पहले तो मुझे चाहिए बॉडी। और जैसे आप भी एक फिटनेस फ्रीक हो, तो इस बारे में आपका क्या विचार है? क्या बॉडी ज़रूरी है? क्या ये ज़रूरी है? और अगर है तो क्या सिर्फ यही ज़रूरी है?
नहीं, सिर्फ ज़रूरी है फिटनेस, हर चीज़ में ज़रूरी है, लेकिन सिर्फ यही ज़रूरी है ऐसा भी नहीं है। अगर हम लोग जितने भी एक्टर्स देखे पहले के, जितने शाहरुख खान हिट हुआ तब उसका बॉडी नहीं था। सलमान खान ओके, उस, उसने पहले फिल्म से अपने फिजिक को इम्पोर्टेंस दिया, एंड आई थिंक वो जिस तरह का आइकन बना है आज तक कोई एक्टर नहीं बन पाया है। वो उसने फिटनेस शुरू किया, शुरू किया धर्मेंद्र ने एक्चुअली, मूवी धर्मवीर उस, वो सब साइड से कि हीमैन, हीमैन का टैग दिया था उनको। और धर्मेंद्र के बाद जो आए वो है सलमान खान, और सलमान खान ने वो उसको मेंटेन रखा अभी भी फिफ्टी प्लस, लेकिन उन्होंने मेंटेन रखा। बाकी लेकिन अगर मैं फिटनेस की बात करूँ तो फिटनेस बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फिटनेस अगर ना हो, क्योंकि एक डायलॉग डिलीवरी के लिए आपको सिर्फ ये नहीं कि मेरा सिक्स पैक एब्स हो, ये हो, आपके लंग्स, आपके थ्रोट्स, आपके वोकल्स, वो सब कुछ, सब कुछ इम्पोर्टेंट है। तो फिटनेस हाँ आजकल, लेकिन क्या होता है कि आजकल जब हीरो या हीरोइन होते हैं, हमारे जहन में ये आता है कि हीरो है तो लुक्स अच्छा होना ही चाहिए। हम लोग एक्टिंग बाद में देखते हैं क्योंकि पोस्टर में तो हीरो का चेहरा दिख रहा है, तो उसका बॉडी अच्छा है कि नहीं, उसका फिजिक अच्छा है कि नहीं, हीरोइन दिखने में कैसी है, गोरी है या फिर क्या है, तो बहुत सारे चीज़ें हैं। तो ऑब्वियसली हेल्थ या फिर ये फिटनेस इंपॉर्टेंट है, सिक्स पैक इंपॉर्टेंट नहीं है। एकदम इन शॉर्ट में बोलूँ, सिक्स पैक या बिग मसल्स इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि सिक्स पैक बिग मसल्स एक बार चलता है, उसको ऑडियंस देखने के लिए सिर्फ एक बार आएगा, बार बार नहीं आएगा। Vidyut Jammwal is one of the like top ten martial artist में आते हैं, कमांडो वन टू थ्री किया, लेकिन हमें पता है कि अगर विद्युत, अभी ऐसा हो गया कि विद्युत जामवाल अगर है तो हमें पता है कि वो तो एक्शन ही करने वाला है, जंप मारेगा, किक मारेगा, गाड़ी के नीचे से जाएगा। इसलिए उन्होंने खुद अपना जॉनर चेंज किया खुदा हाफिज मूवी में, जहाँ पे उन्होंने एक्टिंग को ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिया, वहाँ पे उनका बॉडी शो नहीं है। तो वही है कि बॉडी फिजिक इज़ इम्पोर्टेंट, लेकिन बॉडी बना के सिक्स पैक दिखाना ये इंपॉर्टेंट नहीं है और कभी भी इंपॉर्टेंट नहीं होगा।
अच्छा आ, तो जैसे हम जब हर टाइम अगर कोई सलमान खान की बात करें तो पूरे देश में अगर मैं बात करूँ तो शायद सलमान खान और राहुल गांधी दो इंसान होंगे जिनके शादी के बारे में बात करते हैं लोग। और डिमापुर में जितना मुझे पता है, जो आपके जाने वाले हैं और जानने वाले हैं, वो सब आपके शादी के बारे में बात करते हैं। शायद ये ये भी एक सिमिलरिटीज़ है आपके और सलमान खान के। तो क्या आप भी उनकी तरह या फिर कुछ होने वाला है?
नहीं, ऐसा ऐसा नहीं था कि मैं उनको देख के कुंवारा रह गया। ये ये क्वेश्चन मुझे, मैं जब पहला फर्स्ट टाइम जब मैं टीचिंग ज्वाइन किया 2007 आई गेस या सेवन या सिक्स ऐसा में, तब जिन स्टूडेंट ने पूछा कि सर आपकी शादी कब होगी, हम आपकी शादी शादी में डांस करना चाहते हैं या खाना चाहते हैं, तब मैं उनको कहता था कि देखो तुम लोगों की शादी हो चुकी होगी, उसके बाद ही मेरी शादी होगी। तो आज ऐसा हालत है कि मैं उनके बच्चों का बर्थडे भी खा चुका हूँ। तो अभी तक उनके ज़माने दिमाग में या फिर जहन में यही क्वेश्चन है कि सर आपकी शादी कब होगी। लेकिन अब ये ऐसा चीज़ है, मैं तो ज़बरदस्ती किसी के साथ कर नहीं सकता कि आओ मेरे साथ शादी करो। तो अगर लिखा होगा किस्मत में तो शायद हो चुकी होगा, वरना तो और क्या बोलेंगे। मम्मी भी चाहती है कि शादी कर लूँ, कौन माँ नहीं चाहता कि अब उसका बेटा शादी कर ना करे। सो देखते हैं, अगर किस्मत में हुआ तो करेंगे, वरना जो टैग आप लोगों ने लगाया है सलमान खान का, शायद वही रह के चला जाएगा मेरा भी, क्या पता।
मतलब तलाश जारी है।
झूठ नहीं बोलूँगा, तलाश तो मैं नहीं करता, <laughs> तलाश करने का वक्त नहीं मिलता। और क्या बोलूँ, अगर स्टोरी अगर कंपेयर करो तो कहीं ना कहीं सलमान के कुछ स्टोरीज मेरे स्टोरीज से मैच करते हैं, तो ऐसा हो चुका है।
ऐश्वर्या भी थी, कटरीना भी थी। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं ऐश्वर्या चला गया, चली गई अभिषेक के साथ, कटरीना चली गई विकी कौशल के साथ, तो चल रहा है वैसा ही। तो मेरा भी कहीं ना कहीं वैसा ही सीन चल रहा है।
हम प्रे करेंगे कि आपके ज़िंदगी में कोई जैकलिन जैसा कोई आ जाए।
आज आपने बोला आपकी शादी जल्दी हो जाएगी। <laughs>
अच्छा, अभी बढ़ते हैं, हम लोगों ने बॉलीवुड की बातें की है, अभी आ जाते हैं हमारे नागालैंड में। आपकी नई मूवी आ रही है Mission Charlie, जो कि 25 तारीख कल 25 September को रिलीज़ होने वाली है आईएमसी हॉल में। तो उसके बारे में हमारे दर्शकों को अगर आप बताएं तो, क्योंकि मेरा ख्याल है कि जितना हम बॉलीवुड या अलग बाहर की मूवीज़ को जितना हम प्रायोरिटीज़ देते हैं, हम हमारे नागालैंड की मूवीज़ को भी इतना देना चाहिए, तभी जाके हर एक इंसान, ना कि सिर्फ जो मूवी कर रहा है, ले, लेकिन हर एक इंसान कभी ना कभी आगे बढ़ पाएगा, कभी ना कभी उनका भी या फिर हमारे फ्यूचर जनरेशन का भी भला होगा, उनके भी पैशन वो फॉलो कर पाएंगे। तो इसके बारे में अपनी आपकी जो नई मूवी आ रही है Mission Charlie, उसके बारे में थोड़ा बताएं।
जी देखिए, Mission Charlie ये ये मूवी हम लोग एक्चुअली रिलीज़ करना चाहते थे इंडिपेंडेंस डे पे, अगस्त 15 को, लेकिन जैसे मैंने कहा हमारी मूवी स्टार्ट तो हुई लेकिन कैरेक्टर्स जुड़ते गए और ये मूवी एक्चुअली शॉर्ट वीडियो बनने वाली थी, लेकिन ये फुल लेंथ मूवी बन गई है। एक के बाद एक कैरेक्टर्स जुड़ते गए तो और मेरे ऊपर ये ज़िम्मा आ गया कि मैं हर एक कैरेक्टर्स को एक अच्छा रोल में डालूँ ताकि लोग उनको याद रखें। और जैसे कि आपको पता है कि हम लोग जहाँ पे हैं वहाँ पे अगर आप अगर मेरा मूवी देखने आएंगे तो अगर मेरा वीडियो या फिर मेरा कैरेक्टर अगर वैसा नहीं लगेगा तो नेक्स्ट टाइम शायद आप ना भी आएँ। तो मुझे ये दिमाग में रखना था कि सबका कैरेक्टर इंपॉर्टेंट हो, ये भी दिमाग में रखना था कि ये फिल्म किसी को बोर ना लगे। फिर एक्शंस भी डालने थे, गाने हम लोगों ने उतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया इसमें क्योंकि जो हाँ, लेकिन ये फिल्म है एक टॉपिक अगर मैं लूँ तो सिंपल है कि एक फॉरेन डेलीगेट उनका किडनैप हो जाता है जो कि हमारे पीस ट्रीटी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन एक टीम होती है चार्ली, जिनको ये ज़िम्मा दिया जाता है कि तुम लोग उसको रेस्क्यू करके लाओ। लेकिन ये तो रहा कि एक एक सिंपल एक लेआउट में बता रहा हूँ, इसके ज़्यादा डिटेल में जी नहीं जाऊँगा अभी। लेकिन एक आर्मी के अंदर भी एक आर्मी भी एक इंसान ही है, एक एक कॉमन मैन अगर उसका एक सिविलियन ही है, अगर उसका आर्मी ड्रेस हम हटा दे तो उसका भी फैमिली है, तो सबका फैमिली स्ट्रगल्स होते हैं, ये सब छोड़ के भी वो वहाँ पे अपना मिशन पूरा करता है। तो ये सब कुछ लेके वहाँ पे फैमिली इमोशंस, ड्रामा, कॉमेडी डालने की कोशिश की है हमने, होपफुली हम लोग सक्सेसफुल होंगे। एक्शन जैसे मैंने कहा, यहाँ पे वैसा नहीं डाला कि मैंने कुंफू कराटे डाला है, वैसा कुछ नहीं है। जो एक नॉर्मल एक्शन होता है जो हो सकता है विथ लिटिल स्टाइल, जो शायद अभी तक मैंने नहीं देखा यहाँ पे कहीं पे भी। फास्ट फाइट देखा है मैंने, कराटे देखा है, ताइक्वांडो देखा है, वो सब देखा है मैंने। यहाँ पे जितने भी लोकल मूवीज़ बनते हैं और बहुत बेहतरीन बनते हैं, मैंने देखा है कुछ कुछ। तो मैंने चाहा कि थोड़ा हटके एक्शन करूँ, तो मैंने थोड़ा हटके ट्राई किया इसमें, तो एक्शन लेंथ भी अच्छे अच्छे हैं, तो होपफुली कि लोगों को पसंद आए। और जैसे कि मैंने कहा, हाँ हम लोग बनाते हैं यहाँ पे। और एक चीज़ बता रहा हूँ, जितने भी एक्टर एक्ट्रेस हैं वो लोग वॉलंटरीली काम कर रहे हैं, they are not paid. उनको शौक है, उनको मन है कि करने का, तो वो लोग आके अप्रोच करते हैं। उनके बॉडी स्ट्रक्चर, पर्सनालिटी के ऊपर अगर रोल होता है तो हम देते हैं, ट्राई करते हैं। इसके लिए यहाँ पे जितने लोग हैं, हम मैं चाहता हूँ कि वो लोग एनकरेज करें। एक्सेंट, हिंदी एक्सेंट, हमको भी पता है कि यहाँ पे कितने लोगों को हिंदी प्रॉपरली बोलना आता है, तो लोग आते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, जज बहुत ज़्यादा करने लगते हैं। तो ऑब्वियसली हम लोग जैसे बॉलीवुड की फिल्मों को जज करते हैं, यहाँ के लोग हमारे छोटी मोटी मूवीज़ को जज करके उसको डाउन कर देते हैं। तो यहाँ पे जितने हैं उनको अगर हम लोग एनकरेज करें कि चलो ठीक है इस बार अच्छा बना लिया, नेक्स्ट टाइम और अच्छा हो, तब जाके शायद, क्योंकि जब हम लोग वीडियो डालेंगे, जब हम लोग मूवी रिलीज़ करेंगे, तो सबसे इम्पोर्टेंट क्या चीज़ आएगा, ये दीमापुर नागालैंड का मूवी है। सो, जब अपना स्टेट का नाम जब हम लोग पेपर में देखते हैं नेशनल लेवल पे, ये लड़का कहाँ का है, नागालैंड का है, तो एक अलग सा प्राउड फील होता है। अभी भी बहुत सारे लोग हैं इंडिया में जिनको पता भी नहीं है नागालैंड कहाँ है, and that's a fact. Dimapur Dimapur तो दूर की बात है, नागालैंड इज़ ए स्टेट होके भी लोगों को इग्नोर। लेकिन अभी जैसे हम लोग अनेक मूवी देखा है, नॉर्थ ईस्ट को प्रमोट कर रहे हैं, तो अगर बाहर बॉलीवुड आके नॉर्थ ईस्ट को प्रमोट कर सकता है, हम लोग यहाँ पे यहाँ पे रह के क्यों ना अपने लोगों को थोड़ा प्रमोट करें। इसलिए मैं चाहता हूँ, हाँ ये 25 तारीख को रिलीज़ होगी, हम लोग सिर्फ दो ही शो रख पा रहे हैं क्योंकि सिनेमा हॉल्स में हम लोगों ने अप्रोच नहीं किया क्योंकि पैसा भी मैटर करता है। हम लोगों ने खुद हॉल बुक किया, अभी जितना कैपेसिटी हो सके, और लोगों का प्यार है कि टिकट बहुत ज़्यादा फास्ट सोल्ड आउट हो गया। दो शोज़ है, दोनों के शोज़ का टिकट ऑलमोस्ट सोल्ड आउट है, बस कुछ कुछ बाकी है और आई थिंक वो भी जल्दी ख़त्म हो जाएगा। और कल जब मूवी रिलीज़ होगी, आशा करता हूँ कि दो बजे और छः बजे, ये दो टाइमिंग हमने रखा है। ऑब्वियसली पहला शो है तो थोड़ा प्रीमियर शो, थोड़ा हमारे जो चीफ गेस्ट हैं उनका भी हम लोग शायद थोड़ा टाइम लेंगे, इसलिए वो शायद थोड़ा डिले होकर स्टार्ट हो, लेकिन दो और छः का टाइमिंग अभी तक का फिक्स है। तो जितने भी लिसनर सुन रहे हैं, अगर आप लोगों को थोड़ा भी दिल में दया आए कि भाई हम लोग आए और हमारे लोकल हीरो हीरोइन को थोड़ा प्रमोट करें, हम लोग इतने बड़े स्टार तो हैं नहीं, लेकिन आप लोगों के दोस्त हैं, आप लोगों के भाई बहन ही हैं, आप लोगों के चाहने वाले ही हैं, बस आए। अगर आप लोगों का प्रेजेंस ही बहुत बड़ा इम्पोर्ट मैटर करता है। हम लोगों ने टिकट्स रखा है सौ रुपये का, अभी पता नहीं मुझे एग्जैक्टली मैंने अकाउंट नहीं रखा, लेकिन टिकट्स बहुत ज़्यादा सोल्ड आउट हो चुके हैं। पहला show I think almost full है, सेकेंड शो भी आई थिंक क्योंकि संडे है तो इवनिंग टाइम आईएमसी हॉल में होने वाला है ये शो। सो उम्मीद करता हूँ कि लोगों को पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो शायद फिर से कहीं ना कहीं हम लोग फिर से ये शो को चलाएंगे, ऐसा अभी तक का प्लानिंग है हमारा। डिपेंड करता है कि कलेक्शन कैसा होता है। और जैसे मैंने कहा कि हमारा किसी भी एक्टर्स को हम लोग पे नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पे जितना कलेक्शन होगा हम लोग उसको फिर से लगाएंगे ताकि हम लोग और बेहतर बना सकें, क्योंकि कैमरास, ट्राईपॉड्स, ड्रोन कैमरास बहुत कॉस्टली है और अपने पॉकेट से सब डाल डाल के करना, मतलब ये मतलब वही हो गया कि मैं खुद का वीडियो बना के खुद ना देख लूँ, क्यों मैं दूसरों लोगों के लिए बना रहा हूँ। सो ट्राई कर रहे हैं, सो होपफुली लोगों को पसंद आएगा। तो जितने भी लिसनर्स हैं, आप लोग अगर सुन रहे हैं तो Mission Charlie, इसके डायरेक्टर हैं कार्तिक कुमार, इसमें भी डायलॉग स्क्रीन प्ले मैंने ही किया है, तो इसमें ज़रूर आइएगा। बहुत सारे आपके जानने वाले लोग होंगे क्योंकि दीमापुर के ही लोग हैं इसमें, तो आपके जानने वाले कोई ना कोई उसमें ज़रूर होंगे। आइए, उनको देखिए, एनकरेज कीजिए, उसको कैसे बेहतर बनाएं वो सजेशन दीजिए हम लोग, ताकि और अच्छा काम कर सकें। हम लोग नहीं बोलेंगे कि हम लोगों ने बॉलीवुड लेवल का मूवी बना दिया, वो बहुत वक्त है, लेकिन हम लोगों ने बनाया है, तो काइंडली आके देखिए और मुस्कुरा के जाइए, बस वही बोल सकता हूँ।
ज़रूर ज़रूर, मैं भी हमारे सभी लिसनर्स को दरख्वास्त करूँगा कि आप ज़रूर जाएं, हमारी खुद की मूवी है, हमारी खुद के जगह की मूवी है। तो ये था दोस्तों हमारा आज का शो। जाने से पहले सर मैं आपसे पूछना चाहूँगा, पहले तो धन्यवाद आप समय निकाल के आए, आपकी मूवी रिलीज़ है और आप, मुझे पता है कि आपको फिर से जाना है, आप बिज़ी हो, लेकिन फिर भी आपने टाइम निकाल के आए, thank you so much for that. और जाने से पहले आपसे पूछना चाहूँगा कि आज, क्योंकि हम भी नया स्टार्ट कर रहे हैं, Hills FM 90.8 Hills FM नया शो है, नया रेडियो स्टेशन है, हम भी कुछ रेडियो नागालैंड में इतना चलता नहीं है, हम भी कुछ एक हटके कर रहे हैं, अगेंस्ट द फ्लो जा रहे हैं। तो आपको आज का शो कैसा लगा, आप आके आपका एक्सपीरियंस बताएं और दर्शकों को 90.8 के बारे में, 90.8 HillsFM के बारे में अगर कुछ बताएं।
हाँ, ये चीज़ मैं बोलना ही, मैं, मैं चाहता था कि मैं ये बात उठाऊं। 90.8 HillsFM, पहले भी शायद एफएम रेडियो शुरू करने का, लाइक चलाने के लिए शायद कोशिश थी, यहाँ पे उतना नहीं चला। तो यहाँ पे जब ये फिर से स्टार्ट हुआ तो उस दिन मैंने सुना, एक्चुअली आई थिंक एडवर्टाइजिंग, पहली बात तो एडवर्टाइजिंग शायद उसकी ज़रूरत तो होगी आप लोगों को भी, लेकिन दर्शकों से भी ये गुजारिश है, अगर आप लोग जानते हैं कि ऐसा 98.8, 90.8 HillsFM है तो आप लोग ट्यून इन करें एटलीस्ट इस पर, क्योंकि जब तक लिसनर्स नहीं है तो शायद एफएम, एफएम है लिसनर्स के लिए। तो मैं भी चाहता हूँ, जैसे बाहर जब जाता हूँ लोग हार्डली वो एम पी थ्री या वैसे सब सुनते हैं, गाड़ी में बोल, जो बोलिए या फिर कहीं भी बोलिए एफएम हमेशा चलता रहता है। तो हमारे दीमापुर टाउन में क्यों नहीं हम लोग एफएम को बढ़ावा दें। आजकल हर मोबाइल में एफएम है, हर गाड़ी में एंटीना है जहाँ पे आराम से एफएम कैच कर सकते हैं। सिर्फ दीमापुर में क्यों, ये फ्रीक्वेंसी शायद अभी आप लोगों को ज़्यादा पता होगा इसके बारे में, लेकिन ये एफएम को आई थिंक बहुत ज़्यादा हाइप मिलना चाहिए ताकि और भी ज़्यादा कंपनीज आए और भी ज़्यादा एफएम शुरू हो। जितना ज़्यादा होगा, जितना ज़्यादा एफएम कंपनीज होगा, आई थिंक उतना ज़्यादा अच्छा है हमारे लिए। तब जाके कंपटीशन होगा, तब जाके वैरायटी ऑफ प्रोग्राम्स मिलेगा। लिसनर्स जो हम लोग पुराने ज़माने में रेडियो में पूरे क्रिकेट मैच सुन लेते थे, आज भी लोग हैं जो सिर्फ टीवी देखना पसंद नहीं करते, चुपचाप बैठ के अगर एफएम पे गाने सुनने को मिले तो शायद वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, या फिर इस तरह से कन्वर्सेशन सुनने को मिले तो शायद बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो जितने भी दर्शक हैं, आप लोग इस एफएम को हमेशा ट्यून इन कीजिए, कोई भी प्रोग्राम है तो आप लोग सुनिए, अपने दोस्तों को रेफ़र कीजिए कि HillsFM 90.8 हमारे टाउन में आ चुका है और बहुत बहुत ज़्यादा इसको बढ़ावा दीजिए ताकि ये बहुत बड़ा सक्सेसफुल एक एफएम स्टूडियो बन जाए। और आज के एक्सपीरियंस के बारे में बोलूँ तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे, और आप लोगों का धन्यवाद कि आप लोगों ने मुझे इस लायक समझा कि मैं यहाँ पे आके बॉलीवुड डे जो 24 September आज है उसके बारे में बोल सकूँ। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपका और आपकी जितने भी यहाँ पे टीम है पूरे एफएम के, उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप लोगों ने ये इनिशिएटिव लिया कि एक एफएम स्टूडियो यहाँ पे खोले। सो बहुत बहुत धन्यवाद और सारे लिसनर्स भूलना मत, HillsFM 90.8।
धन्यवाद, धन्यवाद सर। तो ये मेरे दोस्तों, ये था Sudipta Chakraborty, जिनकी मूवी कल Mission Charlie आ रही है, आप सब जाके देखें। और तब तक के लिए मुझे यानी RJ Raddz को आप दीजिए इजाज़त। और जैसा कि मैं हम, मेरे हर शो में बताता हूँ कि हम हैं राही प्यार के, फिर मिलेंगे चलते चलते। धन्यवाद।
One.